हैलो क्यूबेशिक में आपका स्वागत है आज हम लोग अरिथमेटिकल एक्सप्रेशन के बारे में जलते हैं तो पहले हम लोग जान लेते हैं कि कि इस ओपरेशन का ओर्डर ओफ प्राइडिटी क्या है तो नमबर वान ओर्डर ओफ प्राइडिटी है ब्रैकेट का पतलब अगर कुछ रहे उसको हम लोग सॉल्ब करते हैं उसके बाद नमबर टू पर हम लोग एक्स्पोनेंशियल को सॉल्ब करते हैं मतलब कुछ कैरेट जैसे साइन रहे उसको और नमबर थ्री में हम लोग डिविजन और माल्टिप्लिकेशन को सॉल्ब करते हैं और नमबर फोर म प्रायरिटी में है प्लास माइनस प्लास और माइनस अगर रहे तो उसको पहले उसके बाद शॉल्फ करते हैं तो अगर ऐसा आ जाए कि डिविजन माल्टिप्लिकेशन दोनों साथ में है तो किसको बहले करें उस तरह के सिचुएशन में लेप्ट से राइट जाते समय जो पह हम लोग लेप्ट से राइट की तरफ जाते हुए जो पहले आता है एक्सप्रेशन में उसको पहले शॉल्फ करते हैं तो अब हम लोग एक एक्जाम्पल देखें समझते हैं कि सी एलेस कि प्रिंट कि आप एज गर्टू लेते हैं कि दो कि दो प्रिंट करें भी लेते हैं चार और फिर सी लेते हैं कि छे उठी और डी लेते हैं कि आठ अब इसको हम सॉल्फ करते हैं कि स्साल्फ करते समय हम लोग इस तरह से देर सकते हैं प्रिंट, b-c, और उसके बाद by, c a into d, इसको जब solve करेंगे, तो पहले, b-c है, c by, तो सबसे पहले हमको division का काम पूरा करना पड़ेगा, तो division में है, c है मेरा 6, a है 2, minus 3 हो गया, minus 3 को d से गुना करना पड़ेगा, minus 24 और उसके बाद b से, divide, b से घटाना है, तो minus 20 आएगा, इसको अब हम लोग, एक 5 देखके देखते हैं, minus 20, इसको थोड़ा सा अगर हम लोग change कर देते हैं, सिर्फ यहाँ पर bracket देते हैं, तो एंसर में चिंज हो जाता है, यहाँ पर bracket दे दिये, तो bracket देने से bracket का कम पहले करना पड़ेगा, b 4, minus c, 4, minus 6, minus 2 हो गया, अब उसको a से divide करना पड़ेगा, minus 1 हो गया, minus 1 को 8 से गुना करना पड़ेगा, तो हो जाएगा, minus 8, यहाँ पर था, b minus c, minus 2, minus 2 को हाँ, minus 8, यह हो गया answer, इसको एक 5 देखे देखते हैं, यह minus 8, और अगर हम लोग, यहाँ पर कर देते हैं, इसको इन्टू कर देते हैं, बी एस्ट्रिक शी, बाई, एस्ट्रिक डी, और इसको भी हटा देते हैं, अब क्या होगा, तो यहाँ पर क्या करेंगे, पहले b और c को गुना करेंगे, b हो गया 4, और c हो गया 6, 24 हो गया, 24 वाई, यह करेंगे, 12 हो गया, 12 को आठ से गुना करने पड़ेंगे, बस इसको अब देखते हैं, 5 पर, यह आगया 96, अब इसको फिर हम लोग, थोड़ा सा अब चेंज करते हैं, यहाँ पर, डिलीट करते हैं, यहाँ पर दे देते हैं, माइनस, और इसको हम लोग ब्रैकेट से घिर देते हैं, ब्रैकेट से घिर ने पर क्या होता है? ब्रैकेट से घिर ने पर पहले हमको इसका काम करना पड़ेगा, A into D यानि 8 दूनी 16, 16 को पहले, और C है मेरा 6, 16 करना पड़ेगा, तो C का भेलू, यहाँ पर अगर हम 2 दे देते हैं, मतलब A, इसको डिलीट करके A दे देते हैं, B-A, तो क्या होता है? यहाँ पर A गुने 8 हो गया, क्योंकि A हो गया मेरा 8, B, A into D, हाँ 16, 8 हो गया, आठ फिर जाएगा, B से माइनस दो गया, नहीं, 1 बाइट हुआ ना, यह हुआ दो, और यहाँ पर यह हो गया, 16, 16 में से 2 से, 1 बाइट, और यहाँ पर B में था, 4, फोर माइनस 1 बाइट, तो यह 0.125, फोर में से घटेगा, 3 पॉइंट कुछ लाएगा, तो इसको हम लोग सॉल्प करके, इसको एफ 5 में देखते हैं, 3 पॉइंट, यह 875, क्योंकि 125, 0.125 माइनस हो गया है, फोर में से, इस तरह से हम लोग सॉल्प करते हैं, थैंक यू,